Hello friends, welcome back to our channel. तो LNMU के द्वारा यहाँ पे Part 2 examination form के संबंधित गाइडलाइन जारी कर दिया गया है कि आप सभी का एग्जामिनेशन यहाँ पे शेड्यूल का तैयारी शुरू कर चुका है LNMU। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ, सभी संबंधित को सूचित किया जाता है कि स्नातक द्वितीय खंड सत्र 21 से 24 परीक्षा 2023 की तैयारी शुरू हो चुकी है। इस परीक्षा में सम्मिलित होने योग्य वैसे परीक्षार्थी जिन्होंने स्नातक प्रथम खंड सत्र 21 से 24 परीक्षा 2022 में अपना परीक्षा प्रपत्र यानी कि जो आपका एग्जामिनेशन फॉर्म होता है ऑफलाइन भरा था, वे स्नातक प्रथम खंड की। तो यहाँ पे लिखा हुआ है जिन छात्र छात्राओं ने सेशन 21 से 24 का अपना Part 1 का एग्जामिनेशन फॉर्म ऑफलाइन मोड में भरा था, उन लोगों को ये सब जो डॉक्यूमेंट दिया गया है 1 2 3, इनको यहाँ पे ये जो आप ईमेल आईडी देख रहे हैं C O E at the rate L N M U dot A C dot in पर आपको 20 मई से पहले आपको भेजना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पे Part 2 का ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहला जो डॉक्यूमेंट है ऑफलाइन परीक्षा प्रपत्र की छाया प्रति यानी कि फ़ोटोकॉपी आपको भेजना है। उसके बाद दूसरे नंबर पे जो आपने परीक्षा शुल्क रसीद मिला था आपको, उसका आपको यहाँ पे ईमेल भेजना, और ये तीनों आप भेज सकते हैं, तीनों ईमेल चाहे पीडीएफ में भी भेज सकते हैं, लेकिन आपको 20 मई से पहले भेजना पड़ेगा। उसके बाद तीसरा पे है पंजीयन रसीद यानी कि रजिस्ट्रेशन का जो आपके पास रिसिप्ट मिलेगा, रिसिप्ट दिया होगा, उसका यहाँ पे आपको रसीद भेजना पड़ेगा। उसके बाद नीचे लिखा हुआ स्नातक द्वितीय खंड में ऑनलाइन माध्यम से परीक्षा प्रपत्र भरने हेतु इसे आवश्यक समझा जाए। तो यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि अगर आपको ऑनलाइन माध्यम से परीक्षा प्रपत्र भरना है तो इसे आपको आवश्यक समझना होगा, ज़रूरी समझना होगा। उसके बाद लिखा है जो परीक्षार्थी उक्त अभिलेख ससमय परीक्षा नियंत्रक को उपलब्ध नहीं कराते हैं उन्हें स्नातक द्वितीय खंड के परीक्षा प्रपत्र भरने में जो कठिनाई आएगी उसके लिए वे स्वयं जिम्मेदार होंगे। तो अगर यहाँ पे इस नोटिस के बाद भी अगर आप नहीं भेजते हैं तो उसके आप जिम्मेदार खुद होंगे, क्योंकि इसमें लिखा गया है कि अब ऑफलाइन मोड से आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो देखिए लिखा हुआ इसमें, विदित हो कि विश्वविद्यालय भविष्य में ऑफलाइन परीक्षा प्रपत्र स्वीकार नहीं करने का निर्णय ले चुकी है। तो यहाँ पे भविष्य में आपको ऑफलाइन परीक्षा प्रपत्र भरने नहीं दिया जाएगा। तो वही आपको सूचित कर दिया गया कि आपको यहाँ पे ये सब डॉक्यूमेंट भेजना है ईमेल पर, तब आप यहाँ पे ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं Part 2 का। उम्मीद करता हूँ आप सभी को सही में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching this video.